कोलकाता नगर निगम चुनाव के नतीजे आने शुरू हो गए हैं। 144 वार्डों के वोटों की गिनती के लिए कुल 16 मतगणना केंद्र बनाए गए हैं। आपको बता दें, टीएमसी और बीजेपी के बीच टक्कर होने वाली है। इन मतगणना केंद्रों में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था का इंतजाम भी किया गया है और 200 मीटर के इलाके में धारा 144 भी लागू कर दी गई है। किसी भी पार्टी के कार्यकर्ताओं को इस दायरे में नहीं आने दिया गया है। साथ ही आपको बता दें कि 19 दिसंबर को कोलकाता में नगर निगम चुनाव में लगभग चौसठ फीसदी मतदान हुआ था, जिसकी अब आपको बता दें मतगणना सुबह से ही जारी है और ऐसे में टीएमसी बढ़त बनाए हुए है। टीएमसी समर्थकों में जश्न का माहौल वहां पर देखा जा रहा है। तो आपको बता दें कि कोलकाता में नगर निगम चुनाव के मतगणना हो रही है और ऐसे में टीएमसी कड़ी टक्कर देती हुई नजर आ रही है बीजेपी को। बीजेपी को हालांकि ज्यादा सीटें मिलती नजर नहीं आ रही, लेकिन टीएमसी बहुत ज्यादा सीटों पर आगे बढ़त बनाए हुए है, जिसके बाद से ही लगातार टीएमसी समर्थकों में खासा उत्साह यहां पर देखने के लिए मिल रहा है। यूपी के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा का आज हाथरस दौरा है। आपको बता दें, दिनेश शर्मा 12 बजे वहां पर पहुंचेंगे। जन विश्वास यात्रा को लेकर एक जनसभा को भी संबोधित करेंगे। उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा हाथरस जिले के बागला इंटर कॉलेज मैदान में जनसभा को संबोधित करेंगे। साथ ही उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा के साथ बीजेपी के तमाम पदाधिकारी साथ में मौजूद रहेंगे और जन विश्वास यात्रा के माध्यम से जनता को जागरूक करेंगे और सीधा उनसे संवाद करेंगे। आपको बता दें कि उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा के आगमन को लेकर पुलिस प्रशासन ने मौके का निरीक्षण भी किया और तैयारियों का जायजा भी लिया। तो ज्यादा जानकारी के साथ हाथरस से हमारे संवाददाता दीपेश लाइव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। दीपेश, आज उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा पहुंच रहे हैं हाथरस, क्या कुछ अपडेट है? दीपेश, आपकी आवाज नहीं पहुंच पा रही है मुझ तक, शायद आपकी तरफ से म्यूट है। दोबारा से कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे दीपेश से, टेक्निकल प्रॉब्लम है। तो ऐसे में आपको बता दें कि उप मुख्यमंत्री का दिनेश शर्मा का आज दौरा है हाथरस का, जनसभा को संबोधित करेंगे। प्रशासन की तरफ से तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। साथ ही आपको बता दें कि कई बड़े नेता भी हाथरस पहुंच रहे हैं। तमाम बीजेपी नेताओं की तरफ से लगातार uttar pradesh के कई जिलों का दौरा किया जा रहा है। ऐसे में उप मुख्यमंत्री आज हाथरस पहुंच रहे हैं। साथ ही आपको बता दें, हाथरस जिले के बागला इंटर कॉलेज मैदान में जनसभा को संबोधित वो करेंगे और बीजेपी के तमाम पदाधिकारी उनके साथ मौजूद रहने वाले हैं। साथ ही आपको बता दें कि जन विश्वास यात्रा के माध्यम से जनता को जागरूक डिप्टी सीएम करेंगे और सीधा संवाद करते हुए वो नजर भी आएंगे। तो uttar pradesh में विधानसभा चुनाव बेहद नजदीक है, इसीलिए लगातार आपको बता दें कि तैयारियां चल रही हैं और तमाम नेता लगातार uttar pradesh के कई जिलों का दौरा कर रहे हैं। ऐसे में आपको बता दें आज संगम नगरी प्रयागराज जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंच रहे हैं, तो वहीं डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा हाथरस पहुंच रहे हैं और साथ ही वहां की जनता से बातचीत करेंगे, संवाद करेंगे और बीजेपी के कार्यकाल में जो कुछ भी काम हुआ है वो जनता तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। जन विश्वास यात्रा के माध्यम से वो ये सभी काम करेंगे, जनता को जागरूक भी यहाँ पर किया जाएगा। तो ऐसे में आपको बता दें दिनेश शर्मा के आगमन को लेकर तैयारियां प्रशासन की तरफ से पूरी कर ली गई हैं। लगातार पुलिस प्रशासन निरीक्षण कर रहा था मौके का और कार्यक्रम स्थल का। साथ ही आपको बता दें कि पहले से ही तैयारियां बहुत जोरों शोरों से कर ली गई हैं। सुरक्षा के तमाम खास इंतजाम यहां पर किए गए हैं। समाजवादी पार्टी के आठवें चरण की विजय यात्रा मंगलवार को मैनपुरी से शुरू होगी और इस दौरान सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव क्रिश्चियन मैदान में सुबह 11 बजे जनसभा को संबोधित करेंगे। जनसभा के बाद पूर्व मुख्यमंत्री विजय रथ पर सवार होकर एटा के लिए प्रस्थान करेंगे। सोमवार को जनसभा के लिए प्रभारियों ने पदाधिकारियों के साथ बैठक की। सपा जिलाध्यक्ष देवेंद्र सिंह यादव ने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष द्वारा निकाली जा रही विजय यात्रा का आठवां चरण मैनपुरी से शुरू होगा। मैनपुरी के बाद एटा में भी पूर्व मुख्यमंत्री 21 दिसंबर को ही जनसभा को संबोधित करेंगे। तो आज मैनपुरी दौरे पर रहने वाले हैं अखिलेश यादव, वहां पर जनसभा को संबोधित भी अखिलेश करेंगे। गुजरात में भारतीय तट रक्षक बल और गुजरात एटीएस की संयुक्त कार्रवाई से जखौना तट से 400 करोड़ रुपए की ड्रग्स बरामद की गई है। खबरों की माने तो ये ड्रग्स पाकिस्तान से आई हुई है। वहीं इस बोट में 77 किलो हेरोइन बरामद की गई है। फिलहाल इस मामले में छह आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। तो गुजरात का ये पूरा मामला है, जहां पर आपको बता दें कि 400 करोड़ रुपए की ड्रग्स बरामद की है, 77 किलो हेरोइन बरामद हुई है।
कितना मैं ये बोलना चाहूँगा कि एटीएस एंड कोस्ट गार्ड दोनों मिलके ये वाला सक्सेसफुल ऑपरेशन किया है। आ, बहुत ही अच्छा ऑपरेशन था जिसमें मेरे दो जहाज़ और दो काबिल अफसर जिन्होंने ये अंजाम लाया है और एटीएस का पूरा पूरा सपोर्ट था हमें। इस एटीएस के बगैर ये वाला ऑपरेशन पॉसिबल नहीं हो पाता, ये मैं आपको कहना चाहूँगा।
अ, सर जितने आरोपी पकड़ाए हैं उनके नाम भी थोड़ा बता दीजिए।
अभी वो इन्वेस्टिगेशन चालू हो रही है, जैसे ही आपको मिल जाएगा। और एटीएस छः आदमी हैं टोटल मिला के।